राजिस्थान के बारा छबडा उपखंड एबम तहसील छित्र के ग्राम पंचायत कडियावान गाउं के पास इस्तित नाला पार करते समय सुकवार को एक व्यक्ती बह गया गटना की जानकारी मिलते ही पुलिस पर प्रशासने का दिकारी भी मौके पर पहुँच गए सरपंच भगबान सुरूप धाकर ने बताया कि सुकवार को कडियावान इस्तित नाले में पानी का वहाब तेच होने से इसी गाउन इबासी बाबुलाल उम्र पच्चास पुत्र लक्ष्मी नाला पार करते समय संतुलन विगड जाने से बह गया इसी नाले में गत्वर्स भी एक के सुरी की बहने से मृत्य हो गई थी इस मामले में सुरेज कुमार हर सौलिया ने बताया कि मामले की जानकारी उन्हें मिलते ही उन्होंने तहसीलदार हर्यों त्यागी वा पटवारी सहित पुलिस कर्मियों को यहां पहुंचने के निर्देश दिये हैं इसके चलते उन्होंने मौका इस्तल पर पहुंच नाले में बहे व्यक्ति की ग्रामीडों के सहोग से सरगर्मी से तलास प्रारंब कर दी है और सनिवार सुबह रैस्क्यू टीम द्वारा यहां पहुंच कर सर्च ऑपरेशन किया जाएगा रात्री नौ बजे तक नाले में बहे व्यक्ति का कोई सुराग नहीं लग पाया था सुबह आठ बजे के करीब गाउं के समीप नाले के पास मरत अवस्ता में पड़ा मिला यूबक छबडा एस्टीम तहसिलार पुलिस और ग्रा देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर कबर पर